हेलो दोस्तों गुरू दीपक पुन्डी चैनल में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम आपको आज सहर कराएंगे ओम परवत की और ओम परवत के साथ साथ नाभी डांग में इस्तित भगवान सिव और नंदी की आकरती की ओम परवत हिमाले परवत तरंखलाओं मैं से एक है कहा जाता है कि पुराणों में आठ ओम परवतों का वर्णन है जिसमें से केवेल मनुस्य अभी एक ओम परवत का ही खोच पाया है और वो जो सामने आपको आकरती खाई दे लिए वो ओम परवत की यह बरफ पढ़ने के कारण इस परवत पर ओम की आकरती होते जिस कार करती के बहुत ही सुन्दर नजारे सुन्दर सुन्दर पुस्प खिलेवे हैं और कितने रमण यह द्रस्य है हमने अपनी यातरा नेपल्चू से स्टार्ट की पूर के वीडियो में हमने दिखाया कि आपको आधी कैलास की यातरा की अगर आपने उस वीडियो को नहीं देख सकते हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ओम परवत की यातरा आप किस परकार से कर सकते हैं हमने अपनी यातरा नेपल्चू से स्टार्ट की और यहां से अपनी यातरा सुरू कितनी लेट्स प्लेए सुबह के साड़े पांच बजए हैं और अब हम नेपल्चू में ब्रेकफास्ट करके अपनी यातरा सुरू करेंगे और इस समय में और मेरे साथी अतुन दोनों ब्रेकफास्ट कर रहे हैं तो कैसा लग रहा बहती थैस्ट्यम मना ओ रहा है फिर दरगीया यह नपरचो की नहीं है अगर अगर ने ने अगर दुस्टर की रहा है हुआ द्ए फ़्सक्टर आप रहे हैं अब हम नेप्चु पहुच गए नेप्चु से अब हम गुंजी और गुंजी से अब ओम पर्वत की यात्रा श्टार्ट कर रहें जै महादेव जै महादेव व्यास गाती चलाती है और यह व्यास गाती नेप्चु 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 व्यास गाती नेप्चु है और वह गुंजी गाम है और वहां से आगे लगभग 20 या 21 किलमीटर आगे उम पर बता है अब हम वहां की ओर बढ़ेंगे क्यान कीड़िग गुक्स वे अब ही कृफ बबबदी गुंजी पहुंच चुके और ये गुंजी है आई लव यू गुंजी आई लव यू गुंजी इन दा बोर्ड आप सिवा हरहार स्वंभू आमने परवत दिखाए दे रहा है कि मालने परवत और वो नेपाल में इस्ति थे बरब से एकदम ठका हुआ इस समय बरब पिघल रही है और बादल बन के उपर आस्मान में देख सकते हैं यह गुंजी में इस बीटी की चौकिये जहां इनर लाइन परमिट को चेक करने के परस्षा थी आपको आगे ओम परवत की यातरा करने की अनुमती प्रदान की जाती है और रास्ता भी यहां बड़ खावर है आईजी वीपी की दवान ने बताय कि जो रास्ता है वो प्रत् अब कैसा रास्ता मिलता आगे और एक चीज आते समय और ध्यान रखनी है कि ओम परवत को जहां तक हो सके सुबह ही दर्शन करने हैं एक बज़े से पहले दो बज़े से पहले क्योंकि शाम के टाइम यहां पर बादल जमा हो जाते हैं और फिर कुछ दिखाई नहीं देता के इसलिए नहीं हो पाता है यह डेली का ही रुटीन है इसलिए ऐसा नहीं है कि कभी बादल होंके या नहीं होंगे वह शाम को होने ही है कि अधिने खतरना पहार है और वहां देख रहे हैं आपको इक शूखी वे बिल्कुल शूख है पहार और वहां देखो कितने लैंड श्लाइडिंग हो और अधर अधर बरब गिरी दिया देखिए वहां पर अधर पर हाड पर बरफ रही है कि अधर रही है और अब आप देख रहे हैं पत्रिया रास्त्रे स्टार्ड हो गया है तेबल पत्थरी पत्थरे मिट्टी कर तो नाम निसान नहीं है और हमारे दो इस्तातुल आराम सी अपनी बाइक को ले जाती भी मुझे उतरना पड़ रहा है क्योंकि दो लोगों कही होजनी पठा पारी ह अपर गलेशी रह से पिगल कर और बरफ पानी के रूप में आरा है और अब देखिए पानी जो भैकर आरा है उसे एक हिसाल नाले का रूप ले लिये और पानी करत वहाँ बहुत ही तेज है जिससे हमें अपनी मोटर साइकल को पार कराना है और आप देख सकते हैं कि ये मोटर साइकल पार करा nutr верх जा कि यहां पर अभी मैं बाइक लेकर आया हूं बाइक बीच में फ़त चुकी थी तो मुझे एक बार को लगा कि अब तो लग रहा है गई बाइक और यहां पर साथी आ गए है वह भी जूते फुग्रे भीग चुके बरफीले पानी में लोग अब नॉटे टार पदा दी जाऊगा अब यह जैसा ती कि ब्लगोव पर दफीला है मतकार मतकार रही जाइज नहीं वह जरे इस घरेज नाले को पहलाता है अब हम गुंजी से लगभग 9 किलोमीटर आगे आगे हैं और इस पुल को पाल करने के पस्ता जहां पर यह गारियां रुकी वी है यह आईस बीटी का पुचोकी है और यह काली माता का मंदिर है और यहीं काली नदी का उद्गम इस्थान है अब हम इस मंदिर की ओर जाते हैं और माता के चर्णों को इस परस करके यह काली नदी जा दिया है तुसक्ती सुस पर इस मंस्तिता और यह काली नदी है जो माके चर्ण को इस परस करके आगे क्योर बढ़ी है हम आगे क्योर बढ़ रहे हैं कि माका मंदिर जहां से काली नदी का उद्गम है और काली नदी यह हम आपको दिखा रहे हैं यह काली नदी का उद्गम इस्तान है जे माकाली और अब हम माकाली के मंदिर में पहुंच गए हैं और यह माकाली का मंदिर है जे माकाली यह काली माता का मंदिर और यह काली नदी का उद्गम इस्तान है आप देख सकते हैं यहां से पानी का उद्गम होता है जो आगे चलका काली नदी बचती है और यह माता काली का स्वरूप उसी ताइम से यह नदी का उद्गम है काली नदी का और तबी से यह काली माता स्वरूप यहां पहाँ मंदिर में बैटी वी साथियर पुजारा ने हमें बताया कि यह मंदिर काली माता का मंदिर है और इसी मंदिर से काली नदी का उद्गम होता है उन्होंने बताया कि यह घाटी व्यास घाटी कहलाती है और यह घाटी महरसी वेद व्यास की टपोब हुनी है एक दिम माता काली ने महरसी वेद्वियास को दरसन दिये और उन से कहा कि आप मेरे मंदिर की स्थापना कीजिए जहां से एक नदी निकले ही और इस इस्थान के लोगों का भला करेगी आपको जो छिदर दिखाए दे रहा है ये व्यास गुपा है और यहां महरसी वेद्वियास टब किया करते थे काली माता मंदिर के दरसन करने के पशसाथ हम आगे के और बढ़ रहे और यहां से ओम परवत लगबग 12 किलो मीटर दूर है और सारा रास्ता कंकरों से पत्थरों से ब्रावगा रास्ता है बहुत ही दुर्गम रास्ता है और हम अपनी मंजिल तक पहुंच गे हैं उबढ़ खाबार रास्तों कंक्रीले रास्तों पत्रीले रास्तों नालों को पार करते हमारे जूते भीग गे मोटर साकिल गिरने को तयार और उसके बाद हम लगातार्स है वो जिससे चल रहे हैं और ये हैं हमारी होंडा साइन 125 सी जिसके द्वारा हमने ओम परवत और आदी कैलास परवत की यातरा पून की यही वो हमारे साथी हमसफर जो मुझे और रतल हम दोनों ने ये यातरा पून की और अब हम आपको सामने दिखाते हैं सामने वो जो आपको दिखाई देरा वो ओम परवत है और इस समय तूफान भी आया हुआ है पूरा बादलों से बरफिले तूफान से घिरावा ओम परवत और होंडा साइन सफर की हमसफर और बहुत चुन्दी परफिली हवाएं और सामने देखें आपको दिखाई दे रहा है ओम परवत ओम बनावा है ओम परवत हिमाले की 6,121 मीटर उंचाय परिष्टि परवत संखलाव में से एक परवत है जो वर्स भर परव से ढखावा रहता है इस परवत पर ओम की आकरती पनीवी लिखाई देती है इसलिए इस परवत का नाम ओम परवत है और इसी परवत का जो आगे का हिस्सा है जो ओम का हिस्सा रिखाई देता है वो भारत में हैं और उसका जो पिसला हिस्सा है वो नैपाल में इस्तित है और जहां से कैलास मान सुरोवर की यात्रा भी की जाती है और ओम परवत नेवी डांग के ही रास्ते से कैलास मान सुरोवर की यात्रा की जाती है वर्तमान में भी यात्रा बंध है और ये आपको दिखाई दे रहा है ओम के आकार इस परवत पर जो बरफ है ओम के आकार की है ध्यान से देखे इसलिए इसको ओम परवत कहा जाता हर हर संबू जै महाकाल ओम नमस्यवा हर हर महादेब है हमारा प्रिवेश जहां से हम ओम परत्त के दर्शन करेंगे आप जबो का वाद्राप्रत के दर्शन कराएंगे कि अधाइब श्राइब जेहु जेहु संकरा तो अब पर्वत के सामने पर्वत है इसको नावी डांग कहा जाता है क्योंकि ये दिख रहे हैं आपको नावी के आकार का है और इसलिए इसको नावी डांग कहा जाता है और इस पर्वत पर सेशना पर्वत भी फंड के आकार का और इस पर्वत पर हमें भगवान सीव और नंदी की आकर दिखाई देती है जिसके दर्शन हमें तभी होते हैं जो मौसम बहुती साफ हता और देखे वो भगवान सीव और नंदी क्या के थुरा जून करके भगवान सीव और नंदी तो नावी डांग पर अगर मौसम अच्छा तो ही है आकरती में दिखाई लोती है और यह संकर जी है दर्शन बहुती दुलब हैं बहुती कठिन यात्रा करने के पश्चात आपको भगवान सीव और नंदी के दर्शन होते हैं क्योंकि नावी से नावी डांग की यात्रा और ओम परवत की यात्रा गुंजी से 21 किलो मेटर की है और जो बहुती कठिन पच्छी ले रास्तों की है उसको लिए आपको कच्चे पहाड और कलेशियर से पिगलती नदियों के नाले पाड़ करने पड़ेंगे आसा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो में हमने आपको ओम परवत के इसपश डरसन और नाभी डांग में भगवान सीव और नन्दी जी के दरसन कराए है ओम नमस्सिवाए अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेर करें और ओम परवत की यात्रा का पूर्ण विवरन देखने के लिए यह वीडियो अब बस देखें